हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आऊँ आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों, आज से करीबन तीन महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ये बताया था कि किस तरीके से मैंने अपने क्रेडिट कार्ड का Settlement कराया, मेरे साथ क्या क्या हुआ उस वीडियो में मैंने सारी जानकारी दी थी। उसी में ही काफ़ी सारे लोग मेरे से ये कमेंट करते कि पूछते थे कि सर हमारे पास बैंक की तरफ से नोटिस आया है या किसी कोर्ट की तरफ से ये नोटिस आया और बोला है कि यहाँ पर आने के लिए, और उसका क्या मेरे को रिवर्ट करना चाहिए, क्या मैं करूँ। तो आज मैं आपको वही क्लियर करने वाला हूँ कि अगर आपके पास भी इस तरीके का कोई नोटिस आया है जहाँ पर आपको ये बोला जाता है कि ये एडवोकेट के तरफ से है, आपका इतना आउटस्टैंडिंग है, आपको यहाँ पर आना होगा, यहाँ पर जो है आपको कोर्ट में हाजिर होना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर फ्रैंकली बताऊँ तो अगर देखा जाए तो ये सब जो चीज़ें होती है, जो आपको ये दो पचास हज़ार का क्रेडिट कार्ड में आउटस्टैंडिंग है, एक लाख क्रेडिट कार्ड आउटस्टैंडिंग है, दो लाख का क्रेडिट कार्ड का आउटस्टैंडिंग है, तो बैंक ये सब जो नोटिस आपको भेजती है या आपको ये कोई लीगल टीम से आता है कि यहाँ से आपके पास एक बाय पोस्ट में आ, कोई भी लेटर आया, तो बैंक आपके ऊपर दबाव डालती है, बैंक आपको डराती है कि आप इसका पेमेंट करें। और जाहिर सी बात है कि कोई भी हो, चाहे आप हो चाहे बैंक हो, अगर आप किसी का पैसा लेते हैं, चाहे आप हो चाहे मैं हूँ, अगर हम बैंक से लोन लेते हैं या क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो हमारा उत्तरदायित्व ये होता है कि हम उसका पेमेंट कर दें टाइम से। अगर कोई भी, अगर आप अगर आप जेन्युइन पर्सन है, नॉर्मल जॉब करते हैं या छोटा मोटा बिजनेस करते हैं, तो ये चीज़ आप भी जानते होंगे। और ऐसा कोई है नहीं कि जो लोन इसलिए लेता है कि मेरे को डिफ़ॉल्टर ही करना है। लोग लोन इसलिए लेते हैं कि उस टाइम में जो उसकी ज़रूरत होती है उसको फुलफिल करने के लिए। लेकिन कभी-कभी वक्त ऐसा भी आ जाता है कि जहाँ पर हमारे पास लाख रुपए होते हैं, पचास हज़ार रुपये होते हैं, हम टाइम टू टाइम पे करते हैं, लेकिन कभी ऐसा टाइम भी आ जाता है कि जहाँ पर पैसे ही नहीं होते, कोई वे नहीं बचता है जहाँ पर आप बैंक को पे कर पाएँ या क्रेडिट कार्ड का बिल पे कर पाए या पर्सनल लोन का पेमेंट कर पाए। तो उस केस में बहुत दबाव होता है आपके ऊपर कि बैंक का पैसा पे करो या क्रेडिट कार्ड का बिल पे करो। उस टाइम में आपकी आर्थिक हालत भी ख़राब होती है, मेंटली तो आप प्रेशर होते हैं और बार-बार जो है बैंक की तरफ से और दबाव आने लग जाता है। फिर हम सोचते हैं कि क्या करें, कुछ ऐसा स्टेप भी उठाते हैं काफ़ी लोग जो गलत होता है। दोस्तों मैं वीडियो इसलिए नहीं बना रहा हूँ ताकि आप ये सोचें कि यार ये तो ऐसा वीडियो बनाता है, ये तो प्रोत्साहन दे रहा है, अच्छा कर रहा है यार, तो पेमेंट ही नहीं करना चाहिए बैंक का तो। लेकिन ऐसा नहीं है। ये वीडियो मैं इसलिए बनाता हूँ ताकि जो लोग मेंटली जो परेशान हो जाते हैं, ये सोचते हैं कि यार मैं क्या करूं, मेरे को दूसरा कोई वे नहीं बच रहा, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास ये नोटिस आ रहा है, मैं क्या करूं। देखो दोस्तों, मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूं, अगर आप ये सोचते हैं कि मैं डिफ़ॉल्टर करना है तब तो जी खोल के पचास पच्चीस लाख रुपए लीजिए, डिफ़ॉल्टर कीजिए। लेकिन अगर आप जेन्युइन पर्सन है, सैलरीड पर्सन है, और अगर आप एक छोटा मोटा आपका कोई दुकान है या किसी भी तरह का कोई बिजनेस है जो नॉर्मल आपको कई महीने का पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख जो भी अमाउंट आपके पास आ रहा है, आप जब तक आपके पास पैसे आ रहे हैं आप उसका पेमेंट करते रहेंगे, जाहिर सी बात है। कोई ऐसा नहीं चाहेगा कि जब उसकी इनकम अच्छी है और घर में पैसे भी आ रहे हैं और वो ऐसा नहीं करता कि बैंक का पेमेंट ही ना करे, वो ईजिली कर देगा। अब लेकिन जैसे ये कोविड की सिचुएशन आई जहाँ पर इतने लोगों की जॉब गई, किसी का बिजनेस बंद हो गया, तो भी बैंकों ने क्या करा कि तीन महीने का मोरेटोरियम जो एक तरीके से लॉलीपॉप दे के लोगों को बोला कि मोरेटोरियम है लेकिन इंटरेस्ट चालू रहेगा, हम मोरेटोरियम दे रहे हैं, तो उसका कोई फ़ायदा हुआ नहीं। मोरेटोरियम का मतलब ये नहीं है कि अगर जहाँ पर अगर ये होता बैंक ये कहते कि छः महीने तक कोई पेमेंट ही नहीं देनी, तब होता उसका कोई अच्छा भी रहता कि हाँ चलो कोई पेमेंट देनी नहीं है क्योंकि इनकम ही नहीं है, लेकिन इंटरेस्ट रहेगा, देना पड़ेगा, इसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। मोरेटोरियम एक तरीके से बेकार ही स्टेप लिया गया, कुछ तो था नहीं। ये अगर बोलते कि हाँ कि छः महीने तक अगर आप पेमेंट नहीं देना तो उसका कुछ ना कुछ बेनिफिट होता, लोग जो है वो थोड़ा रिलैक्स हो जाते कि चलो कोई बात नहीं, जब इनकम स्टार्ट हो जाएगी तो उसका पेमेंट करेंगे। लेकिन इस कोविड के वजह से जो प्रॉब्लम हुई सभी लोगों को, तो ये प्रॉब्लम के वजह से जो लोग मेंटली परेशान हुए, उसके बाद बैंकों का जो पैसा देना है और उसके बाद जो क्रेडिट कार्ड का पैसा देना है, तो लोगों के पास काफ़ी सारे ऐसे नोटिस आते हैं, जो आप ये लोग देखते होंगे कि नोटिस आते हैं मेरे पास, अब मैं इस नोटिस का क्या जवाब दूं। तो दोस्तों मैं अगर फ्रैंकली बताऊं तो मैंने, मैं भी कभी-कभी इस, इसी कंपनी सब के लिए काम किया है, रिकवरी के लिए काम किया है। आज से पाँच साल पहले जब मैं प्राइवेट जॉब करता तो ये सारे चीज़ देख चुका हूँ मैं। ये नोटिस सब जो होते हैं ये कोई लीगल वीगल से नहीं आते, ये सिर्फ जो है मतलब हम बैक एंड टीम जो काम करते हैं रिकवरी वाले, वो इस मेल को मतलब या तो मेल भेजते हैं या इस तरीके का लेटर बना के आपके पास भेजते हैं कि आपके ऊपर दबाव बनाया जाए। ऐसे लेटर दो हज़ार चौदह में या पंद्रह में मेरे पास भी आया था जब मैंने अपने क्रेडिट कार्ड का पेमेंट नहीं कर पा रहा था। तो ये नोटिस देख के आप दोस्तों परेशान मत हुआ कीजिए कि अब मेरे को क्या करना होगा, या मेरे को फांसी तो नहीं लगा दी जाएगी, या मेरे को जेल तो नहीं भेजा जाएगा। इस नोटिस का मतलब दोस्तों ये बिल्कुल नहीं है कि आपको जेल भेजा जाए। इस नोटिस का मतलब है एक तरीके से आपके ऊपर प्रेशर बनाया जाए कि अब करा क्या जाए, मतलब आप पैसा तो देना पड़ेगा नहीं तो मेरे को जेल भेज देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ये Legal notice आपको ये तो इसको तो या तो बत्ती बना के फेंक दीजिए या आप इसका मतलब कोई रिवर्ट ही नहीं कीजिए। बाद में लास्ट में खुद ही बैंक आपको ये बोलेगी यार इसका ये तो ढीठ इंसान है, ना तो ये रिवर्ट कर रहा है ना ही फ़ोन रिसीव कर रहा है, फ़ोन उठाता है तो काट देता है। बैंक आपको लास्ट में खुद ही Settlement का ऑप्शन देगी कि भाई अब तुम Settlement करा लो, अगर पे नहीं कर पा रहे हो तो कुछ अमाउंट देके Settlement करा लो, उससे लास्ट में आपका cibil ही ख़राब होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। अगर आप कोई क्रेडिट कार्ड का पेमेंट नहीं करते हैं या पर्सनल लोन का पेमेंट नहीं करते हैं, अगर आपने कोई चीज़ गिरवी नहीं रखी हुई है, तो उस केस में जो है ज़्यादा से ज़्यादा बैंक आपको लास्ट में Settlement का ही ऑप्शन देती है, ये नहीं आपको बोलेगी कि इसको जेल में डाल दो। तो दोस्तों जो आप लोग पूछते थे कि क्या मेरे को जेल जाना पड़ेगा, तो दोस्तों जेल नहीं जाना होता। अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो लास्ट टू लास्ट आपको जो है Settlement का ही सिर्फ ऑप्शन देती है। आप जैसे ये देख रहे होंगे कि ये जो मेरे एक सब्सक्राइबर है, वो मेरे घर आ गए थे, वाइफ के साथ आए थे अपने, काफ़ी परेशान थे। एक गवर्नमेंट सर्विस में होने के बाद भी ऐसा मतलब देखो ऐसा टाइम आ गया कि जहाँ पर उनके पास अपने ये क्रेडिट कार्ड का बिल पे करने का पैसा नहीं है। इसमें आप देख पा रहे होंगे कि डिमांड ड्राफ्ट जिस पे लिखा हुआ है एक लाख करीबन करीबन एक लाख बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर नोटिस आईडी लिखा हुआ है, उनका डेट लिखा है, रेफरेंस नंबर लिखा हुआ है और क्रेडिट कार्ड का भी नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस तरीके का नोटिस आया और ये नोटिस इनके पास आया था ग्यारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। तो वो मेरे पास लेके आए कि सर इसका क्या रिवर्ट किया जाए। तो मैंने बोला कि कोई बात नहीं, इसे अपने पॉकेट में रख लो या अपने घर में सजा के रख लो कहीं, कि ये आपको आपके बुरे दिन का याद दिलाएगा कि ऐसा भी मेरे पास एक बार टाइम आया था कि जब मेरे पास पैसे नहीं थे बैंक को देने के लिए, आज मेरे पास पैसे हैं लेकिन लोन लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही। क्योंकि जब मैंने 2014 में अपने क्रेडिट कार्ड का Settlement कराया था, उस टाइम में मेरे पास मुश्किल से मुश्किल पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार देने के भी पैसे नहीं थे बैंक को। ऐसी हालत हो गई थी क्योंकि उस टाइम में मैंने क्रेडिट कार्ड का यूज़ तक नहीं किया था, पिन तक जनरेट नहीं किया था, मेरे क्रेडिट कार्ड से फ्रॉड हो गया और बैंक की तरफ से यह दबाव बनाया जा रहा है कि आप उसका पेमेंट करो। साठ हज़ार का फ्रॉड हो गया मेरे क्रेडिट कार्ड से, उसका बिना यूज़ किए। अगर मैं यूज़ करके फ्रॉड करता तब बात अलग थी, लेकिन बिना यूज़ किए उन्होंने इतना प्रेशर मेरे पे बनाया था। ये नोटिस तो मेरे पास घर में कम से कम नहीं जाता तो पाँच छः नोटिस पहले थी, अब वो मैं फेंक चुका हूँ। लेकिन अगर दोस्तों ये चीज़ अगर आपके घर पे आती है, इस तरीके का नोटिस आता है, तो आप समझिए कि ये आप एक तरीके से आप इसको या तो सजा के रख लीजिए घर में, या आप इसको कोई रिवर्ट ही नहीं कीजिए, इसका कुछ नहीं आता। बैंक की तरफ से लास्ट में आपके पास Settlement का ही बार बार कॉल आएगा कि सर Settlement करा लो, क्योंकि बैंक भी चाहती है कि आपसे Settlement करा के जो पैसा आएगा वो दूसरे को देगी और उससे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो अर्न करेगी। क्योंकि बैंक जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट जो लेती है कस्टमर से, उसी से ही वो मतलब उनका जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है इंटरेस्ट है। तो इस तरीके का अगर आपके पास कोई नोटिस आता है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको आप सजा के रख लो। अगर फ्यूचर में जब भी, भी आप जैसे आज के डेट पे मैं चाहूँ तो दो लाख तीन लाख का क्रेडिट कार्ड लेके उसका पूरा यूज़ करके भी पेमेंट कर सकता हूँ, लेकिन अभी मेरे को उसकी ज़रूरत नहीं है। ये नोटिस आप उस टाइम के लिए रखिए जब आपके पास, अभी मान के चलिए नोटिस आपके पास आ रहा है तो आपका बुरा वक्त चल रहा है, लेकिन आने वाला टाइम जो होगा दोस्तों अच्छा होगा। अगर फ़िलहाल आप ये सोच रहे हैं कि यार इसका क्या करूँ मैं क्या करूँ, तो कुछ नहीं करिए। आपके पास लास्ट में बैंक जो है वो Settlement का ही ऑफ़र रखेगी या बोलेगी सर Settlement करा लो। मानता हूँ कि cibil ख़राब हो जाएगा, लेकिन cibil सुधारने भी काफ़ी सारे अलग-अलग वे हैं जहाँ पर आप अपना cibil सुधार सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो ये नोटिस से आप डरते हैं कि ये नोटिस आया है मेरे पास और इस नोटिस का क्या किया जाए, इस तरीके का आपके पास लेटर आया है, तो इसका कुछ नहीं दोस्तों, ज़्यादा मुश्किल तो मुश्किल आप इसको जो है या तो कहीं सजा के रख ले या इसका कुछ रिवर्ट ही ना दे। इसका आपके पास आने का कोई मतलब ही नहीं है। अगर आ भी जाता है तो घबराए ना, बस इसका ये समझिए कि आपके तरफ बैंक के तरफ से ये दबाव दिया जा रहा है कि आप उसका पेमेंट करें जो भी आपने लोन लिया हुआ है या जो भी आपने क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।